कोई बिधाया का उकात नहीं उदर्थ कड़ा से कैम रोग करके दिखा दीजिए सब पासने पासने खतरनाक माहूल है सब दैनिये हैं ते नेता लग दियाने निन देता है जुका आभी तिनों तरफ है इनों का आदमी इधर है इस बार आप लोग गरदा वड़ाईएगा बोल मतलगी दो को रहें कि दिखा दीजिए जी एक कैसा दीख रहा है अब पर ध़ी संत्यनाश हो गिया है अब काम होगा कि आप काम होगा अचार सही तलब ही अबम तो जो सरकार वेठएक वही कर Storageस में पढ़िए सिल्यनाश होगी या कम से कम 18-20 दिन पचीश दिन होगी है तो अच्छा सहीता सपहिलिए आप लोगों के दिरिष्टी कौन में क्या लग रहा है कि कि किसका महौल है हम लोग का दिरिष्टी कौन से तो महौल अभी इधर क्या बोले वही दूठों पक्ष है तीन को पक्ष है यह जेल केम ह है और वह का बोलते हैं लिए व्टर है और और कियह जय करता है कि कदर जाना पर है यह महाल रहें का महहल राएगगा च्छोक में तो देख रहे हैं संसे दूपनी तो देखिए साम को महल बनता है बीजेपी कॉंग्रेस दोनों का मामला 50-50 है जेबी केसेस का भी है ये भाई साथ हुए जेबी केसेस का परखंड परखंड रियक्ष पैचमी का अब महाल इधर ठीक है उपरे उपर तो जेबी केसेस का है को आता है कोई जाता है कभी पार्टी बनता है कभी बिछड़ता है बैठे बैठे बीटे बात कर लेंगे निका नाहीं थोड़े तो क्या है यादोजी क्या समस्या भी यहां का समस्या दो बहुत थे लेकिन के पार द्याने निए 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 अम लोग का मंतरी से कौन देगा द्यान जिसका सरकार हो देंगे कहां दियों सड़ेशर चार साव और धिया इंगा तो किनका सरकार बनाईएगा अभी एक दियूपी का सरकार बनाईगा कि अब ही पीछा बगल में खड़ाय के अब देखिए इदर उसके बारे में हम क्या हो लेंगे सरकार बनेगा भी खिज्री में सभा में यह बीजेपी का ही है महुल है महुल है चलिए का नाम है रामकुमार तिर्की जी तब राम जी क्या लग कि सरकार किसकी रहने वाली है सरकार देखिए अभी चुना महुल को देखते हुए देखना पड़ेगा आभी तो यह नहीं कर सकते हैं कि बिजेपी आएगी या जेमें माएगी आप लोगों का जुकाओ कि धर जा रहा है जुकाओ अभी तिनों तरफ तरफ जाएगा लेकिन अभी जो महौल है अभी तिनों तरफ है यहां पर क्या जयराम दादा का हुआ था लोगो कारिकरम यहां नहीं अंगड़ा परखन में हुआ था अंगड़ा में हुआ था काफी था बहुत ज्यादा बीड़ा था अच्छा जो भीड है वोट में कनवाट होगा पिछली बर कितना भूट लाए थे एक लाख कुछ लाए थे लोकसभा चुनाओं में लोकसभा में खाली ये खिजरी से ने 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 राची में पूरे खिजरी में आठ कितना आठ जार कुछ मिला था और इस बार आप लोग गर्दा उड़ाएंगे एक दम गर्दा उड़ाएंगे काया कि यहां विजैपी ये कॉंग्रेस है ठीक है दूरी उद्धा आप ही लोग करना उपर भी थे ओभी आये कहां जबी किसेस में तो आए और फिर छोड़के चले गाए और आना जाना लगा रहता है तो फिर भोटवा कहा रहेगा हम लोग ना देंगे जनता नहीं देगा भोटवा तो लोग तो सीट के लिए आता है कि हमको टिकट मिल जाए अब रही बात कि पीज और चॉबीश वर्स हो रहा है पंद्रे हैं सहल से रस्ता नहीं है कोई बिधाया का उकात नहीं कि रस्ता बना fait ये मतलब बने नहीं तर्फ ही नहीं नहीं है बनल था बंद कर दिया राम कुमार पान प्रम صुनी शाडल को नहीं है आप लोगण आप प्ता ही आगर जेल कम किषा झाल रहते तो भीकिन की। तो रामकुमा भाजपा या कॉंग्रेस वो तो भोटे ही नहीं करते हैं पहले किया है किसको लोक सबा है किसको है जब आसू से कट बादन था तो दिये थे विजेपी को भाजपा का भोटर है जो जेल केम में जा रहा है देख लीजिएगा है ना यहीं न कहानी है चलिए यह था कौन सा चौक बोले थे महादेव मंडा चौक महादेव मंडा चौक पे कुछ भाई जी लोगों का प्रतिक्रिया हम लोग देख रहे थे सुन रहे थे और एक भाई जी बैठे हुए तो थोड़ा उनसे पूछते हैं है ना तो क्या नाम है भाई जी सतेंद्र कु अब कुछ्चू सा रहे होंगे चाहे कुमरिया साहिए चाहे आप सर्दी साहिए ना आप गाड़ी साहिए तो हिच्चौला खाते हुए होंगे घाड़ी में भी एक दो जगए देंट पढ़ गया है ना एससमस्या है रोड़ का स्थिति देनिये सिक्षा स्वास्थ सब दैन लोग करेंगा है अपना मतदान तो लोग करेंगा तो नहीं लोग करेंगा तो नहीं जो पार्टी होुं इसे महौल आप लोग माली घूम रहे होंगे तो कैसा है का कांग्रेस बूनों का है इस बिल्ट में तो अगर देखा जाये तो अभी वर्तमान की सरकार को पास मानिये या फेल पास ने पास ने बिरोजगारी जो आको रोजगार मिला है कभी ने अंदोलित तो हैं अंदोलित रहने इसका कहां मिला कहां कुछ हुआ और और यहां इसको फेल के मतलब किन मामलों में आपको लगता है देखे राजनीतिक मामलें पहतना में यह ओना चाहते हैं एक आम जनता क्या सोचते आम जनता वीकास सोचती है विकास मिले कुछी नहीं हुआ कि यहां विकास के नाम पर कोई चीजें दिखाई नहीं दे रही है यहां सिलान्यास का तो बोड दिख रहा है तो दिखाई नहीं दे रहा है चलिए ठीक है काम सिलान्यास के बोड में हुआ है बाकी रोड पे तो दिखाई नहीं दे रहा कुछ चलिए ठीक है कैसा लगा खबर जरू बताइएगा कैसी लगी लोगों की प्रतिक्रिया आप भी अपनी प्रतिक्रिया जरू दिजिएगा नमस्कार